ऊंचा उठने के लिए पंखों की ज़रूरत तो पक्षियों को होती है, मनुष्य तो जितना नीचे झुकता है उतना ही ऊपर उठता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 18 अगस्त और जितने भी करेन्ट अफेयर्स की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने इस वीडियो में देखेंगे। साथ ही हर क्वेश्चन में एक एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करूंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। लास्ट में आपसे करेन्ट अफेयर्स की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो की PDF फाइल आप वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया, तो उसमें क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं। आप यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में जो बेल आइकन है बगल में उसको भी जरूर से ऑन कर लें, ताकि आपको डेली इसी तरह मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ मिलती रहे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, वीडियो पूरा ध्यान से जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, किसे समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है? दोस्तों समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है के एस श्रीनिवास को, यानी ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि आईएएस ऑफिसर के एस श्रीनिवासन ने समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण यानी एमपीईडीए, इंग्लिश में इसका जो है दोस्तों क्या है, marine products export development authority, ठीक है, का चेयरमैन के रूप में इन्होंने पदभार संभाल लिया है। और आपको बता दें कि नियुक्ति से पहले जो है तो उन्होंने कृषि मंत्रालय में कृषि सहयोग विभाग और किसान कल्याण विभाग में ज्वाइंट सेक्रेटरी के रूप में कार्य किया है, संयुक्त सचिव के रूप में कार्य किया था। कहाँ पे? कृषि मंत्रालय कृषि सहयोग विभाग में, ठीक है। इसके अलावा आपको दोस्तों इस एमपीईडी के बारे में बता देते हैं। आपको बता दें कि नोडल समन्वय राज्य स्वामित्व वाली एजेंसी है जो मत्स्य उत्पादन और संबद्ध गतिविधियों में शामिल है, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? इसकी स्थापना हुई थी 1972 में समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण अधिनियम के 1972 के तहत स्थापित की गई थी, ठीक है, यानी 1972 में स्थापना हुई थी, ठीक है। तो किसको अध्यक्ष बनाया गया है, चेयरमैन बनाया गया है? तो बनाया गया के एस श्रीनिवास को। दोस्तों यहाँ पे हरिवंश जी के बारे में बात कर लेते हैं, ये भी हाल ही में बहुत चर्चित थे। दोस्तों आपको बता दें कि हरिवंश सिंह अभी हाल ही में इनको राज्यसभा का उपसभापति नियुक्त किया गया है, ठीक है। राज्यसभा का उपसभापति किसको नियुक्त किया गया है? हरिवंश सिंह को। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है क्योंकि अभी रिसेंटली इनकी नियुक्ति हुई है। इन्होंने किसको जो है तो विपक्ष में कौन थे? बी के हरिप्रसाद को जो तो इन्होंने पराजित किया था। किसको? बी के हरिप्रसाद को। इसके अलावा दोस्तों थोड़ा राज्यसभा के बारे में जान लेते हैं, क्वेश्चन अक्सर पूछ लिया जाता है। तो राज्यसभा आपको बता दें कि संसद का उच्च सदन है, ये इसको कभी भंग नहीं किया जा सकता, एक स्थायी सदन है जो कभी भंग नहीं किया जा सकता। क्वेश्चन क्या बनता है यहाँ पे कि भारत का कौन से सदन को जो है तो भंग कभी नहीं किया जा सकता। तो राज्यसभा जो है दोस्तों उच्च सदन जिसको कभी भंग नहीं किया जा सकता। इसके अलावा जो भारत का उपराष्ट्रपति होता है वो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ठीक है। जो भारत का उपराष्ट्रपति जो वर्तमान में वेंकैया नायडू जी हैं, पदेन सभापति होता है, ठीक है।
और राज्यसभा में दोस्तों मैक्सिमम जो सदस्य संख्या होती है होती है दो सौ पचास और वर्तमान में कितनी है? दो सौ पैंतालीस। तो ये आप दो फैक्ट याद रखिएगा, मैक्सिमम अधिकतम सदस्य संख्या होती है राज्यसभा की दो सौ पचास, वर्तमान में दो सौ पैंतालीस है। ठीक है, बात करें दोस्तों यहाँ पे एन के सिंह की, तो इनसे रिलेटेड भी बहुत क्वेश्चन बनता है। एन के सिंह दोस्तों वर्तमान में वित्त आयोग के पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष इनको नियुक्त किया गया है। ठीक है, थोड़ा सा वित्त आयोग के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान के आर्टिकल 280 में दोस्तों वित्त आयोग का प्रावधान किया गया है और इसके जो है तो संगठन दोस्तों एक अध्यक्ष तथा चार सदस्यों से मिलकर होता है। और आपको बता दें कि राष्ट्रपति द्वारा जो अपने भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति छः वर्ष सॉरी पाँच वर्ष के लिए होती है। ठीक है, पाँच वर्ष के लिए की जाती है। और आपको बता दें दोस्तों कि इसकी स्थापना हुई थी वित्त आयोग की हुई थी बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को। कब हुई थी पहले वित्त आयोग की स्थापना? बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को। वर्तमान में कौन है? एन के सिंह है पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष। और पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे दोस्तों के सी नियोगी, नाइनटीन फिफ्टी वन में जो गठित हुआ था के सी नियोगी थे। ठीक है, और वर्तमान वित्त सचिव कौन है? हसमुख आदिया है। वर्तमान में जो वित्त सचिव है कौन है? हसमुख आदिया। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि वित्त आयोग का कार्य क्या होता है। तो कार्य होता है दोस्तों केंद्र तथा राज्य के मध्य करों के शुद्ध आगामों के लिए तथा राज्य के मध्य शुद्ध आगामों के संबंधी जो है तो आवंटन संबंधन है। ठीक है, आवंटन के संबंध में कार्य करते हैं। ठीक है, करों के लिए। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे बात करें तो संजय मित्रा की, तो इनसे रिलेटेड भी काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनकी इनकी भी अभी हाल ही में नियुक्ति हुई है। तो संजय मित्रा तो वर्तमान में भारत के जो है तो रक्षा सचिव हैं। ठीक है, कौन है रक्षा सचिव वर्तमान में? संजय मित्रा। ठीक है, और आपको बता दें दोस्तों कि अभी जो कुछ और सचिवों के बारे में बता देता हूँ जो अभी हाल ही में रिसेंटली नियुक्ति हुई है। तो आपको बता दें दोस्तों इसके अलावा कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है वर्तमान में, वो है अजीत कुमार डोभाल। और अभी एएलपी में क्वेश्चन पूछा गया था कि प्राइम मिनिस्टर के मुख्य सचिव कौन है, तो चीफ सेक्रेटरी है नृपेंद्र मिश्रा, कैबिनेट सचिव है वर्तमान में वो है प्रदीप कुमार सिन्हा, और विदेश सचिव हैं फॉरेन सेक्रेटरी हैं विजय केशव गोखले। ठीक है, और दोस्तों संजय मित्रा के बारे में आपको बता दें कि जो तो डीआरडीओ के भी वर्तमान में ये अध्यक्ष हैं। ठीक है, संजय मित्रा। और वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन है। ठीक है, तो किसे समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया दोस्तों के एस श्रीनिवास को। किसको? के एस श्रीनिवास को। और दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा हौसला बढ़ाने के लिए। आज टारगेट रखते हैं दोस्तों पंद्रह हज़ार लाइक्स का, तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा और इसे जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में इस वीडियो को, ताकि इन दोस्तों को भी मदद हो सके और चैनल को सपोर्ट करिए इस वीडियो को शेयर करके। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पुनः माली के राष्ट्रपति कौन निर्वाचित किए गए हैं? दोस्तों ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हाल ही में दोस्तों माली के जो पुनः राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं उनका नाम है इब्राहिम बेवाकर, यानी ऑप्शन ए राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि इब्राहिम बेवाकर कीता को मतदान में जीतने के बाद पाँच वर्ष की अवधि के लिए पुनः निर्वाचित किया गया है। और इन्होंने किसको पराजित किया है? तो अड़सठ वर्षीय पूर्व वित्त मंत्री सौमेसा सीस को जो है तो इन्होंने हरा दिया है। और इनको कितना मत प्राप्त हुआ है? Sixty seven point one seven percent इनको वोट प्राप्त हुआ है इब्राहिम बेवाकर कीता को। दोस्तों यहाँ पे बात करें माली की, तो माली की जो राजधानी है वो है बामाको और करेंसी है फ्रैंक। राजधानी क्या है माली की? बामाको और करेंसी है फ्रैंक। और कौन राष्ट्रपति बन गए हैं यहाँ पे पुनः? वो बन गए इब्राहिम बेवाकर कीता। ठीक है, तो याद रखिएगा। अभी बात करें इमरान खान की, तो इनको अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर चुना गया है। ठीक है, इन्होंने जीत लिया है। इनकी पार्टी का क्या नाम था ये पूछा जा सकता है आपसे, तो इमरान खान की पार्टी का नाम था तहरीक इंसाफ। तहरीक इंसाफ इनकी पार्टी का नाम था। और ये पूर्व क्रिकेटर हैं, आप सबको पता होगा। और पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद। ठीक है, बात करें यहाँ पे अशरफ गनी की, तो ये अफ़गानिस्तान के वर्तमान में राष्ट्रपति हैं। अशरफ गनी कहाँ के राष्ट्रपति हैं? अफ़गानिस्तान के। और अफ़गानिस्तान की करें वो कैपिटल है काबुल और करेंसी है अफ़गानी। ठीक है, और यहाँ पे दोस्तों बात करें माइकल टेलर की, तो माइकल टेलर जो है दोस्तों ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं। ब्राज़ील की कैपिटल है ब्राज़ीलिया और यहाँ की करेंसी रियाल। ब्राज़ील से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट पूछा जाता है SSC, RAILWAY और अन्य एग्जाम्स में। अमेजन नदी, आपको बता दें कि अमेजन नदी विश्व में अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से संसार की सबसे बड़ी नदी है। विश्व में अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से संसार की सबसे बड़ी नदी है अमेजन नदी। इसका उद्गम स्थल कहाँ से होता है? एंडीज पर्वत पेरू से होता है उद्गम स्थल होता है। और गिरती कहाँ है? अटलांटिक महासागर में। कहाँ पे गिरती है? अटलांटिक महासागर में ये नदी गिरती है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि वर्तमान में जो तो ब्राज़ील के राष्ट्रपति कौन है? वो है माइकल टेमर। ठीक है दोस्तों, तो हाल ही में पुनः माली के कौन राष्ट्रपति निर्वाचित किए गए हैं? इब्राहिम बेवाकर, यानी ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगले क्वेश्चन बढ़ने से पहले आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए, वहाँ पे मैं बहुत सारे नोट्स शेयर करता हूँ। Online study point official के नाम से हमारा फेसबुक पेज है। साथ ही आप हमारे Instagram पे follow कर लीजिए और सारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी गई है, आप उस लिंक पर क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए यदि आपको पूरे मंथ की एक साथ PDF फाइल चाहिए तो। अगला क्वेश्चन है, किन तीन अमेरिकी वैज्ञानिक को 2018 में अल्बानी मेडिकल सेंटर पुरस्कार के विजेता घोषित किया गया है? तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर है James Allison, Carl June, Steven Rosenberg, यानी ये सभी इन तीनों वैज्ञानिकों को अमेरिकी वैज्ञानिक को 2018 का अल्बानी मेडिकल सेंटर पुरस्कार विजेता घोषित किया गया। देखिए दोस्तों, आपको बता दें तीन अमेरिकी वैज्ञानिक James Allison, Carl June, Steven Rosenberg को मेडिसिन और बायोमेडिकल रिसर्च में अल्बानी मेडिकल सेंटर पुरस्कार 2018 का विजेता घोषित किया गया है। उन्हें इम्यूनोलॉजी में उनके शोध और उनके विचारों के अनुवाद को प्रभावी उपचारों में मान्यता देने के लिए सम्मानित किया गया है, जिससे कैंसर, एचआईवी और अन्य बीमारियों के लिए अभिनव उपचार हुए हैं। इसके अलावा दोस्तों इस पुरस्कार के बारे में थोड़ा बता देता हूँ आपको। यह अल्बानी मेडिकल सेंटर द्वारा सम्मानित औषधि और जैव चिकित्सा अनुसंधान में संयुक्त राज्य का दूसरा उच्चतम मूल्य पुरस्कार है। इसकी स्थापना कब हुई थी? सन 2000 में। ठीक है, इस पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? 2000 में। तो किन तीन अमेरिकी वैज्ञानिक को 2018 में अल्बानी मेडिकल सेंटर पुरस्कार विजेता घोषित किया गया है? राइट आंसर है ये सब, यानी जेम्स एलिसन, कार्ल जून और स्टीवन रोसेनबर्ग। इस पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? 2000 में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया रेटिंग ने वित्त वर्ष 2019 के लिए विकास का पूर्वानुमान कितने परसेंट तक किया है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 7.2 परसेंट। आपको बता दें कि इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च ने दोस्तों अपने वित्त वर्ष 2019 के लिए आर्थिक विकास पूर्वानुमान को पूर्व में 7.4 परसेंट से 7.2 परसेंट तक संशोधित किया। पहले कितना था? 7.4, तो अब इसे 7.2 कर दिया है। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें कि जो दोस्तों इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने बढ़ते व्यापार और संरक्षणवाद और कमजोर रुपए जैसे क्षितिज पर छिपी हुई अन्य विपरीत परिस्थितियों की ओर इशारा किया है। तो इंडिया रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2019 के लिए विकास का पूर्वानुमान कितने परसेंट तय किया है? तो ये किया है दोस्तों 7.2 परसेंट, पहले 7.4 था। अगला क्वेश्चन है, चौबीसवां वर्ल्ड कांग्रेस ऑफ फिलोसफी कहाँ आयोजित किया गया है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चौबीसवां वर्ल्ड कांग्रेस ऑफ फिलोसफी कहाँ आयोजित किया गया है? राइट आंसर है चीन की राजधानी बीजिंग में। देखिए दोस्तों आपको बता दें चौबीसवां world congress of philosophy Beijing चीन में आयोजित किया गया और ये अंतर्राष्ट्रीय फेडरेशन ऑफ फिलोसफिकल सोसाइटीज और पेकिंग यूनिवर्सिटीज द्वारा आयोजित किया गया है। इसका विषय क्या था दोस्तों? इसका विषय था लर्निंग टू बी ह्यूमन। क्या था विषय? लर्निंग टू बी ह्यूमन। और आपको बता दें कि पहली बार था जब क्विक क्वेंशियल यानी पाँच वर्ष में एक बार समारोह चीन में आयोजित किया गया है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों बता दें आपको श्रीलंका के बारे में। श्रीलंका में जो दोस्तों अभी हाल ही में जो तो कौन सा सम्मेलन आयोजित किया गया है? सार्क का सम्मेलन जो तो कहाँ पे आयोजित किया गया है? श्रीलंका कोलंबो में। कहाँ पे? कोलंबो में। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें कि जोहान्सबर्ग में दोस्तों ब्रिक्स का जो है तो सम्मेलन आयोजित किया गया था 25 से 27 जुलाई को साउथ अफ्रीका जोहान्सबर्ग में ब्रिक्स का सम्मेलन। ठीक है, तो ये आप सम्मेलन याद रखिएगा रिसेंटली जितने भी आयोजित हुए हैं। तो चौबीसवां वर्ल्ड कांग्रेस ऑफ फिलोसफी कहाँ आयोजित किया गया है? चीन की राजधानी बीजिंग में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, मारियो अब्दो बेनिटेज किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा पराग्वे, यानी ऑप्शन डी राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि कोलोराडो पार्टी के मारियो एब्दो बेंजिट ने पाँच वर्ष की अवधि के लिए पराग्वे के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। और आपको बता दें कि बेन, बेनिजेट ने जो दोस्तों लिबरल विपक्षी गठबंधन से अपने निकटतम प्रतिद्वंदी इफ्रेल एलेग्रे को अप्रैल 2018 में आयोजित देश के चुनावों में चार प्रतिशत अंक से शीर्ष स्थान पर कब्जा कर लिया था। पराग्वे की राजधानी क्या है दोस्तों? वो है असंसियन और करेंसी है परागुअन गुआरानी। ठीक है, तो मारियो अब्दो बेनिटेज ने किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? तो ये दोस्तों पराग्वे के राष्ट्रपति के रूप में। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन, ग्लोबल लाइबिलिटी इंडेक्स 2018 में दिल्ली को कौन सा स्थान मिला है? दोस्तों ग्लोबल लाइबिलिटी इंडेक्स में दिल्ली को जो तो एक सौ बारहवां स्थान मिला है, यानी ऑप्शन भी राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंट यूनिट ने ग्लोबल लाइबिलिटी इंडेक्स जारी किया था, जो 140 वैश्विक शहरों को उनके जीवन की स्थितियों के आधार पर रैंकिंग प्रदान करता है। आपको बता दें दोस्तों कि ये जो है तो दी इकोनॉमिस्ट का हिस्सा है, पत्रिका दी इकोनॉमिस्ट का हिस्सा है और अनुसंधान और विश्लेषण के माध्यम से पूर्वानुमान और सलाहकार सेवाएं प्रदान करता है। इसके अलावा आपको बता दें कि भारत के दिल्ली और मुंबई दो ही भारतीय शहर थे जो जो है तो इसमें ग्लोबल लाइबिलिटी इंडेक्स में वार्षिक सूचकांक में शामिल है। दिल्ली को एक सौ बारहवां स्थान रखा गया, जबकि मुंबई को एक सौ सत्रहवां स्थान मिला है। ठीक है, मुंबई कौन सा स्थान मिला है? एक सौ सत्रहवां स्थान इसमें मुंबई को दिया गया है। और इसमें जो शीर्ष तीन शहर दोस्तों, उसमें फर्स्ट नंबर पर जो कंट्री है वो ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना को जो है तो विश्व के सबसे जीवन शहर के रूप में स्थान दिया गया है। तो यहाँ पे आपको ये भी फैक्ट याद रखना है कि टॉप में जो है तो ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना है और नंबर सेकेंड पे है मेलबोर्न और ऑस्ट्रेलिया का शहर मेलबोर्न और थर्ड नंबर पर है ओसाका। ठीक है, तो ग्लोबल लाइवेबिलिटी इंडेक्स 2018 में दिल्ली को कौन सा स्थान मिला है? ये मिला एक सौ बारहवां स्थान, जबकि मुंबई को मिला है एक सौ सत्रहवां और शीर्ष इसमें कंट्री टॉप पर है ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में किस अभिनेता को सड़क सुरक्षा अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो राइट आंसर दोस्तों इसका अक्षय कुमार, यानी ऑप्शन सी राइट था। लगभग सभी लोगों ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल। आज का सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। और हाल ही में अटल जी का निधन हो गया, वह कितने बार भारत के प्राइम मिनिस्टर थे? ऑप्शन आपके सामने दोस्तों, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स जरूर लिखना है। यदि आपने कल की वीडियोस देखी होगी तो आपको आंसर जरूर पता होगा, नहीं देखी जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, जरूर देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। साथ ही साथ यहाँ पे मैं अभी प्ले आप प्ले होगी यहाँ पे एक वीडियो पिछले छः मंथ की most important current affairs video, इसको भी जरूर देखिएगा, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, बहुत इंपॉर्टेंट है यदि आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को Subscribe करना ना भूलिएगा। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।